पवित्र धाम केदारनात मंदिर के कपाट गुरवार 9 माई को सुबह खोल दिये गए हैं। कपाट खुलने के दोरान सैक्डों की संख्या में दीर्थ यात्रियों ने भगवान केदारनात के दर्शन की। 7 माई को गंगोत्री और यमनोत्री के कपाट खुलने के साथ ही चार धाम यात्रा शुरू हो गई थी। यह यात्रा 6 महिने चलेगी। कल 10 माई को बदृनात के कपाट खोले जाएंगे। इन मंदिरों के कपाथ हर साल अक्टूबर नवंबर में छे महीने के लिए बंद कर दिये जाते हैं जो अप्रेल माई में फिर से खोले जाते हैं इस बार भारी हिमपात से यात्रा मार्ग में काफी बरफ जमा हो गई थी जिसको उत्राखंड सरकार और स्थानिय प्रशाशन ने एक जुटता से साफ कर दिखाया है उत्राखंड में हर वर्श चार धाम यात्रा होती है चार धाम यानि की गंगोत्री यमनोत्री केदारनाथ और बद्रीनाथ गंगार नदी का उद्गम गंगोत्री और यमना नदी का उद्गम यमनोत्री है दोनों ही उत्तरकाशि जिले में पढ़ते हैं वहीं बद्री विशाल भगवान विश्नु का पवित्र इस्थल, बद्री नाथ धाम, चमोली और भगवान शिव का पवित्र धाम, केदार नाथ, उत्राखन के रुद्रप्रयाग जिले में स्थित है। Bureau Report लाइव उत्राखन